हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Online Shikshan पर। तो आज हम बात करेंगे आंगनवाड़ी भर्ती 2021 को लेकर के, और सबसे पहले मुझे जितनी भी गृहिणी हैं, महिलाएं हैं, उन सभी को प्यार भरा नमस्कार करना चाहूँगी। दोस्तों, इस अपडेट में बहुत ही बेहतरीन मौका है महिलाओं के लिए। आठवीं और दसवीं पास की सिर्फ एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों, बहुत बड़ी भर्ती होने वाली है तिरपन हज़ार पदों पर, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी संख्या है, कह सकते हैं आप। और आप सभी जानते हैं कि 2022 में चुनाव होने वाले हैं, तो ये तय है कि ये भर्ती पूरी होगी और बहुत ही आराम से इसमें नंबर आ सकता है। पूरी जानकारी आपको देंगे कि क्या अपडेट है इस बारे में। चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि महिलाओं के लिए एक सुनहरा अवसर है, क्योंकि तिरपन हज़ार पद कोई कम नहीं है। और बात करें कि ये किस पद पर भर्ती है, सबसे पहले तो मैं आपको यही बता दूं कि ये आंगनवाड़ी कार्यकर्ती और सहभागी सहभागी या सहायिका के पद पर ये भर्ती होने वाली है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ती और सहायिका के पद पर ये भर्ती होने वाली है, जिसके कुल पद तिरपन हज़ार है। अब चलते हैं इन्फॉर्मेशन। और हाँ गाइज, इसमें हम बात भी करने वाले हैं कि अंतिम तिथि आपकी फॉर्म भरने की क्या होगी और वेतन मान कितना होगा, इन चीज़ों पर भी हम साथ-साथ शॉर्ट में बात करते हुए चलेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ये आज का न्यूज़पेपर है, लखनऊ न्यूज़पेपर, आंगनवाड़ी में तिरपन हज़ार भर्तियों का रास्ता साफ। चलिए पूरी खबर को देखेंगे और फिर उसके साथ-साथ आए और लास्ट डेट कभी है, उन सभी चीज़ों के बारे में भी जानकारी लेंगे। बाल विकास सेवा एवं पुष्ट, पुष्ट आहार विभाग IECDS में आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका के रिक्त करीब तिरपन हज़ार पदों पर भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। मानदेय आधारित इन भर्तियों के लिए नए सिरे से चयन प्रक्रिया का निर्धारण किया गया है। जल्द ही ICDS निदेशालय द्वारा इन तीनों पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। विभाग की अपर मुख्य सचिव एस राधा चौहान ने शुक्रवार को इसका शासनादेश जारी कर दिया है। इसके अनुसार सभी जिलों में डीएम की देखरेख में गठित चयन समिति द्वारा तीनों पदों पर भर्ती की जाएगी। ठीक है, और आयु सीमा की यदि दोस्तों इनमें बात करें तो कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। इस फॉर्म को भरने के लिए, आंगनवाड़ी में शामिल होने के लिए कम से कम 18 वर्ष और अधिक से अधिक की बात करें तो 40 वर्ष होनी चाहिए। ये उम्र का क्राइटेरिया रहता है। और दूसरी सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये केवल महिलाओं के लिए है, ठीक है, पुरुष की भागीदारी इसमें नहीं हो सकती है। तो जो भी गृहिणी महिलाएं हैं या जो भी लड़कियां हैं जो चाहती है अप्लाई करना, तो वो ज़रूर इसके लिए अप्लाई करें। यहाँ अब हम बात करेंगे वेतनमान की। आय सीमा बढ़ी, यानी जो आय पहले होती थी उसको बढ़ा दिया गया है। कितना कर दिया गया है चलिए यहाँ जानेंगे। ग्रामीण क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए सालाना आय सीमा छियालीस हज़ार अस्सी रुपये निर्धारित की गई थी। साल में छियालीस हज़ार अस्सी रुपये पहले थी, लेकिन उसको अब रुपये निर्धारित किया गया था जो पहले अट्ठारह हज़ार था, ठीक है, पहले अट्ठारह हज़ार था। वहीं शहरी क्षेत्र की अगर बात करें तो उन अभ्यर्थियों के लिए आय सीमा बीस हज़ार से बढ़ाकर छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये सालाना कर दिया गया है। नई प्रक्रिया में शैक्षिक व अन्य अर्हता में कोई बदलाव नहीं किया गया है, यानी वही आठवीं, इनमें से एक पद के लिए आठवीं पास होना ज़रूरी है और दूसरे पद के लिए सहायिका के पद के लिए दसवीं पास होना ज़रूरी है। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि इसके बारे में कि कैसे फॉर्म फिल करना है, ठीक है, क्या इसमें कोई एग्ज़ाम होगा या नहीं, यदि ये सभी जानकारी भी आप लोग चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। क्या आप प्रोसीजर जानना चाहते हैं कि फॉर्म कैसे भरा जाएगा, कैसे अप्लाई करना है, फ़ी कितनी होगी, यदि इन सभी सवालों के जवाब चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए। एक वीडियो में आपको पूरा इसी के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो इस वीडियो में आपको आ, मैं बता चुकी हूँ कि अब बहुत सारी भर्तियाँ आने वाली है, बहुत जल्द चुनावी माहौल है तो पूरी भी होगी भर्तियाँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर पसंद आई है तो अपने सभी मित्रों के साथ शेयर करें और लाइक भी ज़रूर करें। Thank you so much.